नमस्कार दोस्तों, Technical Edu Skill में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको जम्मू कश्मीर से संबंधित पंद्रह सवाल बताएंगे जो किसी न किसी एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कौन सा अनुच्छेद जम्मू कश्मीर से संबंधित है? ऑप्शन आपका है तीन सौ छिहत्तर व पैंतीस, तीन सौ छिहत्तर व तीन सौ इकहत्तर, पैंतीस व छत्तीस, तीन सौ सत्तर व पैंतीस ए। तो इसका सही आंसर क्या है? तीन सौ सत्तर व पैंतीस ए। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर का संविधान कब बना? ये ऑप्शन आपके हैं छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनसठ। तो इसका सही आंसर क्या है? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर की सीमा कितने देश से लगता है? आपका ऑप्शन है एक, दूसरा दो और तीसरा है तीन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तीन इसका सही आंसर है। ये कौन कौन देश है जो जम्मू कश्मीर राज्य से सटा हुआ है? पहला आपका पाकिस्तान है, अफगानिस्तान और चीन है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा तथा ठंडा युद्ध का मैदान कौन सा है? ऑप्शन आपका है लद्दाख, दूसरा है सियाचिन, तीसरा द्रास और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सियाचिन। सियाचिन इसका सही आंसर है, जो विश्व का सबसे ऊंचा और ठंडा युद्ध का मैदान है। अगला क्वेश्चन है, पीओके के राजधानी निम्न में से कौन सा है? पीओके के राजधानी कौन सा है? ऑप्शन आपका गिलगिट, दूसरा उरी और तीसरा मुजफ्फराबाद और लास्ट में है पूंछ। तो इसका सही आंसर क्या है? मुजफ्फराबाद, जो कि इसका सही आंसर है। पीओके की राजधानी मुजफ्फराबाद है। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर का प्रमुख फसल कौन सा है? आप सभी लोग जानते हैं कि सबसे ज़्यादा सेब वहीं से आता है और केसर भी जम्मू कश्मीर से ही आता है, इसलिए जो इसका सही आंसर उपरोक्त दोनों हो जाएगा। सेब और केसर सबसे ज़्यादा प्रमुख फसल है जम्मू कश्मीर से, पूरे भारतवर्ष में या कहिए विदेश लेवल पे भी इसकी सप्लाई की जाती है। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? ऑप्शन है गुलाम मोहम्मद सादिक, शेर सिंह, फारूक अब्दुल्ला और लास्ट है शेख अब्दुल्ला। इसका सही आंसर क्या होगा? गुलाम मोहम्मद सादिक। इसका सही आंसर होगा गुलाम मोहम्मद सादिक। अगला क्वेश्चन है, कारगिल पर थल सेना के ऑपरेशन का नाम क्या है? थल सेना का ऑपरेशन जो हुआ था उसका क्या नाम है? उसका ऑप्शन देखिए, विजय ऑपरेशन, सफेद सागर, मेघदूत और ब्लू स्टार। तो इसका सही आंसर क्या होगा? विजय ऑपरेशन। विजय ऑपरेशन जो है थल सेना के लिए था और जो सफेद सागर था वो आपके वायुसेना के लिए ऑपरेशन था। और मेघदूत जो है चीन से जब लड़ाई हुई थी उसमें मेघदूत ऑपरेशन किया गया था। तो इसका सही आंसर है थल सेना के ऑपरेशन का नाम विजय ऑपरेशन है। अगला क्वेश्चन है, कारगिल पर वायुसेना के ऑपरेशन का नाम क्या है? वायुसेना का ऑपरेशन, इसका सही आंसर क्या होगा इसमें? ऑप्शन इसमें क्या है? विजय ऑपरेशन, सफेद सागर, मेघदूत और ब्लू स्टार। तो इसका सही आंसर आपका सफेद सागर। सफेद सागर जो है वायुसेना के लिए ऑपरेशन था। कारगिल युद्ध जब हुआ था तो उस समय वायुसेना के लिए ऑपरेशन कौन सा था? सफेद सागर। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन मेघदूत का संबंध किससे है? तो इसका ऑप्शन है कारगिल, सियाचिन, लद्दाख और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सियाचिन। सियाचिन जब चीन से लड़ाई हुई थी तो उस समय मेघदूत ऑपरेशन चलाया गया था। अगला क्वेश्चन है, पंचशील समझौता किन दो देशों के बीच हुआ? आपका ऑप्शन है भारत चीन, भारत पाकिस्तान, भारत बांग्लादेश, भारत अफगानिस्तान। तो इसका सही आंसर क्या है? भारत चीन। भारत चीन के बीच जो है पंचशीला समझौता हुआ था। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर कब राजधानी रहती है? अब यहाँ पे ये ध्यान देने वाली बात है क्योंकि जम्मू में जो है छः मंथ के लिए होता है राजधानी और फिर ये श्रीनगर फिर चेंज हो जाता है छः मंथ के लिए। ये ऐसा इसलिए होता है चूँकि श्रीनगर में ज़्यादा ठंडी जब पड़ती है तो वो जम्मू के लिए हो जाता है और फिर जब गर्मी पड़ती है तो फिर वो श्रीनगर में राजधानी हो जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन आपका क्या है इसमें? मार्च से अक्टूबर तक, अक्टूबर से मार्च तक, जनवरी से दिसंबर तक, दिसंबर से जनवरी तक। तो अभी हम बताए हैं कि जब गर्मी पड़ती है तो श्रीनगर और जब ठंडी पड़ती है तो जम्मू। तो ठंडी का समय कब से होता है? अक्टूबर से मार्च तक। तो इसका सही आंसर होगा अक्टूबर से मार्च तक। अगला क्वेश्चन है, श्रीनगर कब तक राजधानी रहती है? तो ये कब रहेगी? जब गर्मी पड़ती है तब। तो गर्मी कब पड़ती है? मार्च से अक्टूबर तक। तो ये आपका जो है सही आंसर होगा मार्च से अक्टूबर तक।
अगला क्वेश्चन है, कौन सी पहाड़ी चुंबक के कारण विमान को खींच लेती है? ये पहाड़ी की बात है। इसका ऑप्शन क्या है? बारामुडा, बारामूला, ब्लैक होल, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बारामूला। बारामूला एक पहाड़ी है जो कि किसी भी विमान को खींच लेती है वहाँ। उस पर क्या होता है, कोई भी आ, अगर इल, इल, क्या कहते हैं उसको, लोहे का कुछ भी अगर सामान उसके आसपास गुजरता है तो कभी-कभी होता है कि वो खींच लेता है। और वहीं पे अगर कोई बाइक या फोर व्हीलर अगर गाड़ी खड़ी कर देता है तो वो पहाड़ पे चढ़ जाता है ऑटोमेटिक। तो ये बारामूला एक जगह है, पहाड़ी इलाका, जहाँ पे जो है कोई भी विमान भी अगर आसपास गुजरती है, चूँकि वो लोहे का होता है तो वो उसको खींचती है, इसलिए उसके बगल से जो है वहाँ कोई भी विमान या आ, कोई भी फोर व्हीलर जो लोहे का हो वहाँ से नहीं जाता है। और बारामूला जो है वो ट्रायंगल है, वहाँ पे भी कोई भी विमान या विमान वहाँ से नहीं गुजरती है, क्योंकि वहाँ पे भी विमान को खींच लेती है बारामूला जो ट्रायंगल जो है। इसलिए इसका आंसर होगा बारामूला, जो कि पहाड़ पहाड़ी चुंबक चुंबक है। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा एयरपोर्ट कहाँ है? ऑप्शन है जम्मू, कश्मीर, धर्मशाला और लद्दाख। तो इसका सही आंसर क्या होगा? लद्दाख जो सही आंसर है, सबसे ऊंचा एयरपोर्ट है भारत का। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you for watching video, have a nice day.